Guys most welcome back to our YouTube channel Gyan with Sachin. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे polytechnic 2nd semester के Applied Mathematics 2nd के पेपर के बारे में। पेपर हमारा पिछला पेपर है 2022 का। इसी तरीके से हमने बहुत सारे पेपर को एनालाइज किया है और आप सभी को बताने की कोशिश करूंगा इस वीडियो के माध्यम से कि कम से कम 20 से 25 नंबर के ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो हर साल आप सभी को फिर से एग्जाम में देखने को मिलते हैं, यानी क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। तो क्यों ना इन क्वेश्चंस को हम पहले ही अपने दिमाग में फिट कर लें, तैयार कर लें, जिससे हमारा काम एकदम आसान हो जाए। क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो रिपीट होते हैं, जैसा कि आपने polytechnic फर्स्ट सेमेस्टर में देख लिया होगा और सेकंड सेमेस्टर में भी आप सभी देख पाएंगे। तो उन क्वेश्चंस के बारे में आप सभी को एनालिसिस नहीं होता है, लेकिन हम लोगों ने एग्जाम दिया है तो थोड़ा बहुत तो एनालिसिस कर चुके हैं कि कौन से क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, तो उसके हिसाब से मैं आप सभी को बताने की कोशिश करूंगा इस वीडियो के माध्यम से कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे और आप पेपर पैटर्न को भी देख पाओगे Applied Mathematics 2nd के। ठीक है, फिर से ऐसा ही पेपर आने वाला है, इसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये मेरा ही पेपर है और मैं चलिए अपने इस पेपर को दिखाता हूँ आप सभी को। फिलहाल आज के इस वीडियो में आप सभी को इंट्रोडक्शन भी कराऊंगा इन चीज़ों का, polytechnic 2nd semester के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नोट्स के बारे में। देखिए, बहुत सारे बच्चों का जो भी बार-बार कमेंट कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, जो कि प्री क्रैश नोट्स वाले फर्स्ट सेमेस्टर में 500 के प्लस बच्चों ने खरीदा था। तो अभी जिन स्टूडेंट्स को polytechnic 2nd semester के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का नोट्स वगैरह खरीदना है, आप जल्द से जल्द खरीद लीजिए, 1 मई के पहले पहले ही। ऑब्वियसली मैं बता रहा हूँ कि मैं सीयूईटी का एग्ज़ाम देने वाला हूँ। सीयूईटी का एग्ज़ाम है आपका common university entrance exam test, जो कि बीटेक लेटरल एंट्री में होता है एडमिशन के लिए। तो उसमें मैं ज़्यादा कुछ बिजी रहता हूँ आजकल, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि जिस तरीके से आप polytechnic फ्री में कर लेते हैं, उसी तरीके से अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से बीटेक करते हैं तो वहाँ से बीटेक भी फ्री हो जाएगा। तो उसके लिए मैं अभी लगातार उसके ऊपर काम कर रहा हूँ, क्योंकि उसका पेपर पैटर्न बहुत ज़्यादा डिफरेंट हो गया है। मैथमेटिक्स है, इंजीनियरिंग ड्राइंग है और करंट अफेयर्स है, जनरल नॉलेज है, आपका रीजनिंग है। तो इन सब की प्रैक्टिस मुझे पहले से नहीं थी, जो कि पेपर पैटर्न में चेंजेस की वजह से मुझे करना पड़ रहा है। तो जो भी स्टूडेंट्स खरीदना चाहते हैं जल्द से जल्द अपना कर लीजिए, क्योंकि मैं स्पेशली सिर्फ जो पहले के बच्चे थे उनके लिए ही बना रहा हूँ। और बहुत सारे बच्चे जो मुझसे बाद में जुड़े हैं, जो कि फर्स्ट सेमेस्टर में नहीं खरीद पाए थे और लगातार जुड़े हैं, तो मैसेज पे मैसेज करते रहते हैं टेलीग्राम पे या व्हाट्सएप पर। तो जो भी बच्चे हैं फटाक से अपना क्या नाम है परचेज कर लीजिए। स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा होगा, उस नंबर पे आप डायरेक्ट कॉल करके, आप डायरेक्ट पेमेंट करके आपको मैं तुरंत पीडीएफ सेंड कर दूंगा और अपनी आप पढ़ाई को आसानी से कर पाएंगे। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए भी है, मैकेनिकल के लिए भी है और सिविल के लिए भी है। फिलहाल मैथमेटिक्स का सिलेबस सिविल के लिए नहीं है, तो इस वीडियो में मैंने दिखाया नहीं। फिलहाल कोई और वीडियो आएगी तो सिविल वालों को भी बता दूंगा। फिलहाल मेरा कहने का मोटो यही है कि एक तारीख से पहले पहले आप सभी परचेज़ कर लीजिए, यानी एक मई से पहले पहले परचेज़ कर लीजिए, क्योंकि जब मैं ज़्यादा बिजी हो जाऊंगा तो वीडियोज़ वगैरह नहीं आ पाएंगी, जिसके माध्यम से आप सभी को चीज़ें नहीं पता चल पाएंगी। मेरा कहने का यही मतलब था। फिलहाल जैसा आप सभी की मर्जी। चलिए मैं अपने इस Applied Mathematics 2nd को दिखाता हूँ आप सभी को। टाइम पीरियड ढाई घंटे का ही होता है और मैक्सिमम मार्क्स पचास नंबर होते हैं। अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट देखे होंगे तो फोर्टी टू फोर्टी फाइव का स्कोर भी आप सभी देखने को पाएंगे, लेकिन Applied Mathematics 2nd में कहीं ना कहीं अगर आप गलती कर जाएंगे तो स्कोर बिलो हो जाएगा। जैसे मेरा भी थर्टी टू थर्टी फाइव का स्कोर ही हो पाया था। कुछ ऐसी दिक्कतें हमारे साथ हो गई हैं, ठीक है। ऐसी दिक्कत क्या हो गई, कुछ ऐसे ही पेपर में गलतियां हो गई, बाकी अच्छी खासी प्रिपरेशन थी, ऐसी कोई दिक्कत नहीं थी, बट हो गया जो भी होना था, ठीक है। तो आप अगर दस क्वेश्चंस देखेंगे तो शुरुआत वाले, तो इसमें बारह क्वेश्चंस दिया होता है और आपको छोटे-छोटे क्वेश्चंस दिए होते हैं, इसमें करना होता है, ठीक है। तो देखिए मैंने टिक बहुत लगाए थे तो लगभग लगभग सही कर दिए थे, एक एक नंबर वाले तो हमने लगभग सही कर दिए थे। इस तरीके से आप सभी को देखने को मिलेगा। मुझे नहीं लगता कि इस क्वेश्चंस में आप सभी को बहुत ज़्यादा दिक्कत है, अगर आप सभी इन सब की प्रैक्टिस किए होंगे तो। अब देख सकते हैं कि कितना आसान सा क्वेश्चन यहाँ पर आप सभी के स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो इस तरीके के क्वेश्चंस एक एक नंबर में आप सभी से पूछे गए थे, ठीक है। तो ये था आपका एक एक नंबर। तो चलिए अब दो दो नंबर वाले के ऊपर बढ़ते हैं। तो दो दो नंबर वाले में भी देख सकते हैं कि आप सभी से बहुत नॉर्मल क्वेश्चंस किए गए हैं, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चंस बहुत ईजी आते हैं। अब जहां हमारा मेन टारगेट होता है क्वेश्चंस करने का, वो होता है क्वेश्चन नंबर थ्री टू फाइव, ठीक है, जहां पर तीन क्वेश्चंस दिए होते हैं और पाँच पाँच नंबर वाले होते हैं, ठीक है। तो आप सभी देख सकते हैं कि कितने आसान क्वेश्चंस दोनों पहले दिए गए थे, ठीक है, देख सकते हैं आप सभी, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये questions, find the length of the arc of the parabola y square बराबर फोर ए और वाई बराबर थ्री एक्स, ठीक है। मैं इसको हिंदी में भी दिखा दूंगा, थोड़ा ब्लर आप सभी को दिख रहा होगा। ये क्वेश्चंस हर बार रिपीट हो रहा है, ठीक है, आप जाकर देख लेना। चार से पांच क्वेश्चंस मैंने नोट्स में जो डाले हैं ना, उसमें से चार से पांच में से एक क्वेश्चन रिपीट ही हो रहा है, ठीक है। अगर आप सभी यहाँ पर देखेंगे तो ये क्वेश्चंस देख रहे हैं, ये क्वेश्चन देख रहे हो, x square upon a square, इस तरीके से जहाँ पर ए स्क्वायर है यहाँ पर फोर स्क्वायर कर सकता है, थ्री स्क्वायर कर सकता है, नाइन स्क्वायर, मतलब इस तरीके के क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहे हैं और फिर डेफिनेटली आने ही वाले हैं, ठीक है, आने ही आने वाले हैं क्वेश्चंस। तो इनको आप सभी अच्छी तरीके से प्रैक्टिकल प्रैक्टिस कर लेना। मैं आप सभी को अगर बता दूं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की श्रेणी में, ध्यान से सुनिएगा। अगर आप वीडियो को अंत तक देखेंगे तो कहीं ना कहीं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें ही लेकर जाएंगे मुझसे, आपका नुकसान नहीं होने वाला है। अगर आप एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन तैयार कर लेते हैं तो समझ लीजिए कि एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन से अकेले दस नंबर का क्वेश्चंस, मतलब दस से बिलो तो नहीं होता, यानी दो क्वेश्चंस पाँच नंबर के फिक्स हैं।
अगर आप एक्स्ट्रा भी चले जाएंगे तो 15 तक चले जाते हैं, ठीक है। अब बात आता है न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन, जहां पर सिम्पसन रूल, बाइसेक्शन रूल आता है आपका, ठीक है। आप सभी देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 5 में सिर्फ न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन ही है, ठीक है। तो न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन से आपके 10 नंबर और एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन से 10 नंबर, सिर्फ दो चैप्टर आपने पढ़ा, 10 10 20 नंबर ऐसे ही बन गए, ठीक है। सिर्फ दो चैप्टर का मतलब समझ रहे हैं आप। अगर रेगुलर फाल्सी को देखोगे, न्यूटन रैप्सन को देखोगे और बाइसेक्शन को देखोगे, दोनों तीनों में से अगर दो ही आप तैयार कर लोगे, क्योंकि ये तीनों एक एक क्वेश्चंस दिए ही जाएंगे, ठीक है, तो आपके 10 नंबर यहाँ से हो गए। और एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन से सिर्फ 6 ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनको मैं आगे वाली वीडियोस में दिखा दूंगा कि वो कौन कौन से 6 हैं। आप क्रैश नोट्स वाले ग्रुप में जुड़ोगे तो वहाँ पर भी मैंने उन चीज़ों को मेंशन किया है। वो 6 क्वेश्चंस में 2 क्वेश्चन 100% फिक्स है, जैसे उन-, उसमें से एक ये है x square upon a square और ये वाला, ठीक है, तो 20 नंबर इस तरीके से हो गए। अब और क्वेश्चंस कहाँ से आएंगे, और क्वेश्चन आप सभी के आते हैं कहाँ से, वो आते हैं प-, अ, क्या नाम है आपका, पार्शियल फ्रैक्शन और खंडशः समाकलन से, ठीक है। इस बार थोड़ा खंडशः समाकलन कम देखने को मिला है, ठीक है, बट पार्शियल फ्रैक्शन जो है आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन, वहां से क्वेश्चंस आप सभी देख सकते हैं स्क्रीन पर कि कितने क्वेश्चन छाए हुए हैं, ठीक है। तो ये 3 से 4 क्वेश्चन जो चैप्टर हैं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आपका डेफिनेट इंटीग्रल, ठीक है, डेफिनेट इंटीग्रल से भी एक क्वेश्चन धमाकेदार वाला पूछ लिया जाता है, इस बार नहीं देखने को मिला, बट इस बार जो आएगा एग्जाम उसमें डेफिनेटली देखने को मिलना ही मिलने वाला है, क्योंकि जैसे ही एक पेपर ऐसे होता है तो अगला वाला जो होता है पैटर्न थोड़ा चेंज हो जाता है। लेकिन जो न्यूटन रैप्सन है, बाइसेक्शन है, रेगुलर फाल्सी है, ठीक है, सिम्पसन रूल है, इनमें डेफिनेटली क्वेश्चंस देखने को ही मिलते हैं, तो इनको आपको लेफ्ट नहीं करना है, ठीक है। आने वाले थर्ड सेम में, फोर्थ सेम में भी कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो हर साल रिपीट होते हैं, तो इन चीज़ों को आप सभी अच्छी तरीके से देख लेना, ठीक है। ये थे आपके क्वेश्चंस, देख सकते हैं हिंदी मीडियम में भी मैंने आप सभी को दिखा दिया है, और यहाँ पर कुछ और भी जुड़ चुका है, कैड कैम का कुछ जुड़ चुका है, ठीक है, मैं इसको नेक्स्ट वीडियो में दिखा दूंगा। फिलहाल आप सभी देख सकते हैं कि लास्ट के न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन और आपका क्या नाम है, अ, पार्शियल फ्रैक्शन हो गया, और साथ ही साथ आपका खंडशः समाकलन हो गया, ठीक है, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन हो गया। बस इन्हीं चा-, 3 से 4 चैप्टर को आप ज़्यादा फोकस करिए, इन्हीं से सारा काम आपका हो जाएगा। तो कैसी लगी इन्फॉर्मेशन जरूर बताइएगा कमेंट में, बाकी क्रैश नोट्स वाले जरूर जो ज्वाइन हो जाइए। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.